भैया सीए और bank PO, मुझे नहीं पता चल रहा मेरा किस Career में ज़्यादा Interest है। देखो सिक्स मिनट्स के अंदर फिगर आउट करते हैं कि इन दोनों Career में से आपका Interest किस में ज़्यादा है और टाइम स्टार्ट होता है। अब आते हैं सिचुएशन वन की तरफ। आपको हर सिचुएशन में से एक आंसर अपने लिए चूज करना होगा, ठीक है जी। सिचुएशन वन, आपको जाना है रेस्टोरेंट अपने फ्रेंड्स के साथ और थोड़ा सा वहां करनी है पार्टी। तो आप किस टाइप के फ्रेंड हो, क्या करोगे? नंबर वन, आप सब कुछ एडवांस में प्लान कर लोगे कि भाई ये ना टेन फ्रेंड्स हैं, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का बर्गर आएगा, टू फिफ्टी का बर्गर हो गया, साथ में एक लेंगे हम बंटा, एक वो आशीष लड़का है वो एक साथ दो तीन बंटा पी जाता है तो टेन टू फिफ्टीन बंटा लगेंगी, भाई फाइव फिफ्टी रुपीज़ का खर्चा आएगा। गर्ल्स के केस में वहाँ पर ये सब चीज़ें नहीं चलती हैं, बर्गर वर्गर, वहाँ चलता है पैनकेक्स। पैनकेक है फोर्टी टू रुपीज़ का, फाइव फ्रेंड्स हैं तो इतना एक्सपेंस होगा। आप ये वाली प्लानिंग करोगे या फिर आप कहोगे कि भाई चलो ठीक है, एक बार जाते तो हैं रेस्टोरेंट में, एक बार जाते हैं वहीं जाके डिसाइड कर लेंगे, और एक बजट है दिमाग में कि बस इतने में सबका काम हो जाना चाहिए। एडवांस में प्लान करते हो या फिर वहीं जाकर डिसाइड करते हो। अगर ऑप्शन ए है तो ए चूज़ कर लो, बी है तो बी चूज़ कर लो, ठीक है भैया हम तो दोनों करते हैं, पहले क्या दिमाग में आया, ए या फिर बी, डन। चलो जी सिचुएशन नंबर टू, एक ना career काउंसलर है, ठीक है, उनका नाम है सार्थक भैया, ठीक है, वो आए आपके स्कूल में, डन, और स्कूल में उन्होंने रखे हैं दो सेशन, किस चीज़ से रिलेटेड, Career से रिलेटेड। दोनों सेशन में से एक सेशन था Career इन अकाउंटिंग, ऑडिट और फाइनेंस का, और एक था गवर्नमेंट जॉब्स आफ्टर ट्वेल्थ का, ठीक। अब इन दोनों सेशंस में से दिल पे हाथ रख के मुझे बताना किस सेशन में आप जाओगे, कहां पर एक दिमाग में ना एक क्यूरियोसिटी आया कि भाई ये जानना है मैंने, ऑडिट, अकाउंटिंग, फाइनेंस या फिर गवर्नमेंट जॉब्स आफ्टर ट्वेल्थ, कहाँ पर एक वो दिख रहा है कि यार ये मेरा स्कोप हो सकता है। अपने फ्यूचर में इमेजिन क्या करते हो कि मैं कार से निकल रहा हूँ, क्या मेरा ऑफिस है, क्या मेरा कैबिन है। तो इन दोनों में से कोई एक चीज़ दिमाग में आई होगी, ए या फिर बी, चूज़ कर लो। कर लिया। अब आ जाते हैं सिचुएशन थ्री की तरफ। आपके घर के पास ना एक है पार्टी, ठीक, और उन पार्टी में ना एक मिलते हैं अंकल जी। उन अंकल जी का काम क्या होता है, आपसे बार बार क्वेश्चन पूछना। क्यों? क्योंकि उन अंकल जी का एक है लड़का और वो चला गया है बैंगलोर और वो अर्निंग कर रहा है sixty to seventy thousand rupees per month की। तो उनका टारगेट है जो भी बच्चा मिलेगा गली का उससे लेने हैं मजे, ठीक है। वो याद कर लो, वो जो बर्थडे पार्टी होती है, वाइट कलर का टेंट होता है, एक रेड कलर की चेयर होती है, बस वही वही। अगर अभी तक अंकल दिमाग में नहीं आया ना तो फिर ज़िंदगी अधूरी है। मेरे दिमाग में अंकल की इमेज आ चुकी है। तो वो अंकल आपके सामने आए पार्टी में, आप क्या करोगे? आप उन्हें नमस्ते करोगे, अंकल नमस्ते, और तुरंत भाग जाओगे, दुन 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 दुन।
ऐसा होगा। या फिर आप उनसे कहोगे आज तो अंकल जी को बता ही देता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ। आप सामने बैठोगे, बातचीत करोगे, उन्हें अच्छे से समझाओगे, अंकल जी का थोड़ा सा ज्ञान भी सुनोगे, अरे हमने बता दिया था अपने बच्चे को, देखो आज कहाँ है, गाड़ी लेने के लिए कह रहा है छः लाख की आएगी, समथिंग समथिंग। मतलब आप उन्हें ग्रीट करके भाग जाओगे या फिर आप उनके साथ बैठ के प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे कि आज तो अंकल जी को बता के छोड़ूंगा क्या Career है मेरा। ए या फिर बी, भैया मैं तो दोनों करूंगा। पहला दिमाग में क्या आया, ए या फिर बी? डन। सिचुएशन फोर, आपके घर में बहन आई है आपकी समर वेकेशंस में, अप्रैल में, जून जुलाई में। अब उसका है समर होमवर्क, हॉलीडे होमवर्क जो मिलता है हमें बचपन में। अब वो हॉलीडे होमवर्क करने में अगर आप हेल्प करोगे तो किस टाइप के होमवर्क में हेल्प करोगे? नंबर वन है ये कि भाई ठीक है, एक ट्री है, उसमें से लीव्स को हमें पेस्ट करना है बस फेविस्टिक से, और एक है कि हमें ये फोल्डिंग डिज़ाइंस प्रॉपर तरीके से बनाने हैं। ए या फिर बी। भैया ये तो मुझे बहुत डिफिकल्ट लग रहा है, मैं तो ए चूज़ करूँगा, ठीक है ए अपने पास रख लो। भैया ये तो बहुत ईजी है, मैं तो इसमें दिमाग लगाऊंगा, मेहनत करूंगा, शिद्दत करूंगा, पाँच छः सात आठ दस पंद्रह बीस पच्चीस घंटे लगाऊंगा, मेरा इंटरेस्ट भी इसी में, तो बी चूज़ कर लो। डन। फोर क्वेश्चंस फोर आंसर्स आपके सामने होंगे अभी। सिचुएशन नंबर फाइव, आपका फ्रेंड आया आपके पास, उसने कहा भाई पैसे नहीं है बिल्कुल भी, जिंदगी में चल रही है तंगी, ठीक है, लड़के ही पैसे मांगते हैं, गर्ल्स पैसे कभी नहीं मांगती हैं, ठीक है, और आप हो कि भाई ठीक है पैसे हैं मेरे पास, बिल्कुल है, तुझे दूंगा, लेकिन मुझे पहले पता कि कब देगा। उसने कहा यार पंद्रह दिन में दे दूंगा, ठीक है ले जाओ। आप ऐसे करोगे या फिर आप कहोगे कि भाई मुझे पहले रीज़न बता पर्टिकुलरली कि ये पैसे तुझे क्यों चाहिए, अगर तेरा रीज़न हुआ जेन्युइन तो तुझे पैसे मिलेंगे, वरना नहीं मिलेंगे। उसने कहा कि यार भाई वो ना मतलब गर्लफ्रेंड को ना वो चॉकलेट देनी है, थ्री सेवेंटी रुपीज़ की आई की, और मेरे पास टू हंड्रेड रुपीज़ है, वन सेवेंटी दे दे। आप कहोगे भाग जाए यहाँ से, चॉकलेट के लिए पैसे चाहिए, शर्म नहीं आ रही। रीज़न पूछोगे पैसे देने का, या फिर आपको रीज़न से मतलब नहीं कि भाई बस बता दे कब देगा। ए या फिर बी, सच सच दिल पे हाथ रख के डायरेक्ट पैसे दे दोगे, बस पूछोगे दस दिन बाद, हाँ, या फिर रीज़न में जाओगे, अंदर तह तक जाओगे बात के भाई क्यों चाहिए, क्या चाहिए, जेन्युइन नीड है क्या, तभी दोगे। डन है जी। अब मुझे बताओ आपका इंटरेस्ट क्या है। फाइव क्वेश्चंस फाइव आंसर्स आपके सामने होंगे। अगर आपके मोस्टली ए आंसर्स हैं, फाइव में से फोर आंसर्स ए हैं, तो फिर आपका कैलकुलेशन और स्पेसिफिक माइंडसेट है, एक आपका Aptitude जो है ना वो सीए वाला है। अगर आपका बी ऑप्शन है तो आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग इंटरेस्ट है, और आप bank PO के लिए देखो क्या लिखा है, ट्राई कर सकते हो। क्या कर सकते हो? ट्राई कर सकते हो। भैया तो बस सॉर्टेड है, मेरे तो bank po में फोर ऑप्शंस आ रहे हैं, तो बस मैं कल से लग जाता हूँ अपनी इलेवन ट्वेल्थ के साथ अपना bank po की प्रिपरेशन में। नहीं मुन्ना सुनो ना, career बनाने के लिए तीन चीज़ें चाहिए, Personality, Aptitude, Interest. आपने मेरे से पूछा है Interest, अब क्वेश्चंस आने लगे हैं। जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ मुझे कुछ क्वेश्चंस बच्चों के मिले हैं कि भैया Personality और Aptitude पर भी बता दो, लेकिन थोड़ा थोड़ा और क्वेश्चन आएंगे। जब और क्वेश्चंस आएंगे तब उसके बाद डिटेल में जब तीनों पॉइंट्स का हम डिस्कशन कर लेंगे तब आपको क्लैरिटी होगी कि मेरे लिए career है या नहीं। लेकिन Interest से ना एक, एक, एक रोड पे आ जाते हो आप career फाइनल करने के, ठीक है ना। अपनी गली से निकल के आप हाईवे पे आ गए, career हाईवे पे। तो Personality, Aptitude भी ज़रूरी है फिगर आउट करना अपने career को मैनेज करने के लिए। तो भैया बस फिर A P I, Aptitude, Personality, Interest, ये फाइनल कर लेते हैं, career हो जाएगा। नहीं, साथ में आपकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी है, फैमिली की एक्सपेक्टेशन कैसी है, सारे Careers का वहाँ पर एक्सेप्टेंस है या नहीं। प्राइवेट जॉब तो बेटा ऐसी होती है कि आज है कल नहीं, bank po वाली जॉब करो, ज़िंदगी भर की टेंशन ख़त्म बेटा, शादी की जिम्मेदारी मेरी, वो वाले माइंडसेट के लोग हैं या फिर दूसरे माइंडसेट के लोग हैं। ये सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशंस भी साथ में वर्क करने चाहिए। तो अगर आपका API figure out हो गया है और ये तीनों चीज़ें भी सॉर्टेड है तो जो आपका career निकल के आएगा वो फाइनल career होगा। फिर तो बस आपको मेहनत करनी है, आपकी डायरेक्शन 110% सही होगी। एक बात का ध्यान रखना हमेशा, आपकी जो डायरेक्शन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी स्पीड से। अगर आप 120 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड पर भाग रहे हो, लेकिन भाग रहे हो गलत डायरेक्शन में, तो गलत ही पहुंचोगे भाई, चाहे कितनी भी मेहनत कर लो। अगर डायरेक्शन सही होगी, चाहे धीरे धीरे चलते रहो, लेकिन सही जगह पर पहुंच जाओगे। तो ये डायरेक्शन वाला पॉइंट दिमाग में रखना। इन सारे फैक्टर्स से हमें ये क्लैरिटी हो जाएगी कि हमारी डायरेक्शन क्या है। डायरेक्शन सॉर्टेड हो गई, फिर तो थोड़ा बहुत कभी आगे कभी पीछे, लेकिन सही डायरेक्शन में अगर चल रहे हो three to four five years में career बढ़िया बन जाएगा। इसी के साथ ये वीडियो होती है फिनिश। भैया Aptitude और Personality का वीडियो भी बना दो, मुझे कमेंट में जल्दी जल्दी अपडेट कर दो, हम फटाफट से वीडियो लेकर आएंगे। Will meet you all very soon in the next video. रुको रुको, मेरा नाम है सार्थक, मैं हूँ एक career एजुकेटर। इस चैनल पर आपको कॉमर्स career और कॉमर्स Colleges से रिलेटेड बहुत ही डिटेल में वीडियोस मिल जाएंगी। कोई बात दिल पे लगी है तो लगा लो, क्या कर सकते हैं आप। Bye bye.